Hello everyone, welcome back to my YouTube channel. My name is Krishna Arora. आज हम हिंदी में एक कहानी देखेंगे, मूर्ख बातूनी कछुआ। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को Subscribe कर लीजिए और वीडियो को लाइक करना ना भूलें। तो चलिए शुरू करते हैं। मगध प्रदेश में फुलोत्पल नामक तालाब था। वहाँ संकट और विकट नामक दो हंस रहते थे। कम्बुग्रीव नामक उन दोनों का मित्र एक कछुआ भी वहीं रहता था तथा एक बार मछुआरे वहाँ यानी तालाब के पास आए और कहने लगे, हम सब कल मछली, कछुए आदि सभी जलीय जीव को मार देंगे। यह सब सुनकर कछुआ बोला, मित्रों, क्या तुमने मछुआरों की बातचीत सुनी? अब मैं क्या करूं? दोनों हंस बोले, सुबह जो उचित होगा वह करना चाहिए। कछुआ बोला, ऐसा मत करो, अर्थात ऐसे मत बोलो जिससे मैं दूसरे तालाब पर जा सकूं, वैसा करो, यानी ऐसा कोई उपाय करो जिससे मैं दूसरे तालाब पर जा सकूं। दोनों हंस बोले, हम दोनों क्या करें? कछुआ बोला, मैं तुम दोनों के साथ आकाश मार्ग से दूसरे स्थान पर जाने की इच्छा करता हूँ, यानी मैं तुम दोनों के साथ आकाश मार्ग से दूसरे स्थान पर जा सकता हूँ। हंस बोले, यह क्या उपाय है, अर्थात यह कैसे मुमकिन है? कछुआ बोला, तुम दोनों एक लकड़ी के डंडे को चोंच में पकड़ो, मैं लकड़ी के डंडे के बीच में लटककर तुम दोनों के पंखों के बल से सुखपूर्वक जाऊंगा, यानी आराम से जा सकता हूँ। तो उस कछुए ने कहा, तुम दोनों एक लकड़ी के डंडे को अपने मुंह में पकड़ लो और मैं उस डंडे पर लटक कर एक तालाब से दूसरे तालाब पर आराम से जा सकता हूँ। हंस बोले, हाँ, यह उपाय हो सकता है, परंतु यहाँ एक हानि भी है। हम दोनों के द्वारा ले जाए जाते हुए तुम्हें देखकर लोग कुछ न कुछ तो बोलेंगे ही। यदि तुम उत्तर दोगे तब तुम्हारा गिरकर मरना निश्चित ही है, इसलिए तुम यहीं रहो। यानी अगर हम तुम्हें लेकर जाएंगे तो हमें देखकर लोग कुछ न कुछ कहेंगे, तो तुम अगर उन बात उनके बातों का उत्तर दोगे तो तुम नीचे गिरकर मर जाओगे। इसलिए अच्छा यह होगा कि तुम हमारे साथ नहीं चलो और यहीं रहो। उन्हें सुनकर क्रोधित कछुआ बोला, क्या मैं मूर्ख हूँ? किसी को कोई उत्तर नहीं दूंगा, कुछ भी नहीं बोलूंगा, इसलिए जैसा कहता हूँ वैसा तुम दोनों करो। इस प्रकार लकड़ी के डंडे पर लटके हुए कछुए को नागरिकों ने देखा। बाद में पीछे दौड़े और बोले, आहा, बहुत अचंभा है, हंसों के साथ कछुआ भी उड़ रहा है। तो कोई बोला, यदि यह कछुआ कैसे भी या किसी भी तरह नीचे गिरता है तब मैं इसे पकाकर खाऊंगा। तो कोई दूसरा बोला, तालाब के किनारे पकाकर खाऊंगा। किसी अन्य व्यक्ति ने कहा, घर ले जाकर खाऊंगा। उनके उन वचनों को सुनकर कछुआ बहुत क्रोधित हुआ। मित्रों को दिए गए वचन को भूलकर वह बोला, तुम सब राख खाओ। उसी क्षण कछुआ डंडे से भूमि पर गिरा और नागरिकों के द्वारा वह मार डाला गया। यानी जैसे ही कछुए ने बोला तुम सब राख खाओ, वह नीचे गिरा और वहाँ के नागरिकों ने उसे मार दिया। इसलिए कहा गया है, भलाई चाहने वाले मित्र के वचन को जो लोग अभिनंदन नहीं करते, यानी जो लोग मानते नहीं हैं, वह लकड़ी से गिरे हुए दुर्बुद्धि कछुए के समान विनाश को प्राप्त करता है। तो ये तो हुई हमारी मूर्ख बातूनी कछुए की एक छोटी सी कहानी। ऐसी ही हिंदी और संस्कृत की कहानियों के लिए मुझे Subscribe करें। Thank you for watching. Like, subscribe and share.